Hello everyone, this is Kuldeep Yadav welcoming you on Bank Exam Quest, a part of Unacademy, India's largest learning platform. Unacademy पे आपको इंडिया के टॉप एजुकेटर्स पढ़ाते हैं और आपके एग्जाम में आपको गाइड करते हैं, आपको बेहतरीन से बेहतरीन कंटेंट कंटेंट देने का प्रयास करते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आज की क्लास की तरफ और सबसे पहले बात कर लेते हैं अपने बारे में। I am Kuldeep Yadav, I have done M A in English, I have done B Ed, I have qualified C TET, U P TET exams in both primary and junior level. I have appeared in clerical exams interview of I B P S. I have qualified U G C NET in English subject. I have ten years of teaching experience both online and offline, and presently I am working as assistant professor of English. Bank Exam Quest channel के साथ साथ आपको चार अन्य क्लासेस जो स्पेशल क्लासेस आपको दी जाती हैं, current affairs in ten, English in ten, maths in ten और रीजनिंग इन टेन। इसमें आपको टेन मिनट्स के शॉर्ट वीडियोस आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं जो कि बहुत इन्फॉर्मेटिव होते हैं और आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। चाहे वो जैसे English in ten video videos की अगर हम बात कर लें तो आपके एस एस सी, बैंकिंग, रेलवेज में आने वाली english के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। अब बात करते हैं अनअकैडमी की। अनअकैडमी जैसा कि हम सभी जानते हैं कि इंडिया का सबसे बड़ा लर्निंग प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर आपको टॉप एजुकेटर्स के द्वारा पढ़ाया जाता है और आपको एग्जामिनेशन में उनके द्वारा गाइडेंस प्रोवाइड कराई जाती है, टॉप कंटेंट आपको प्रोवाइड कराया जाता है। तो अनअकैडमी के सब्सक्रिप्शन के बाद जो आपको बेनिफिट्स मिलते हैं, जरा उन बेनिफिट्स के बारे में हम बात कर लें। जब आप अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको क्या क्या बेनिफिट्स मिलते हैं। तो यहाँ पर आपको डेली लाइव क्लासेस प्रोवाइड कराई जाती हैं। इन डेली लाइव क्लासेस के दौरान आप अपने एजुकेटर से डायरेक्टली बात कर सकते हैं, आप उनके डिस्कशन में उनके साथ शामिल हो सकते हैं, इंगेज हो सकते हैं। और जब उनका उनकी क्लास चल रही है, उनका लेक्चर चल रहा है, उसी समय यदि आपको कोई डाउट है तो उन डाउट्स को भी आप बहुत आसानी से उसी समय लाइव सेशन में ही क्लियर कर सकते हैं। और वो जो पोल्स कैरी ऑन कर रहे हैं अपनी क्लासेस के दौरान, उन पोल्स में भी आप हिस्सा लेते ले सकते हैं और उनके जवाब दे सकते हैं। ये सब तब जब आपकी क्लास चल रही हो। तो आपको एक जैसी एक क्लासरूम क्लास होती है, जैसी कि आपकी क्लासेस होती हैं, वो उस तरीके की एक फीलिंग आपको यहाँ पर मिल सकती है। उसके अलावा आपको स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज प्रोवाइड कराए जाते हैं। स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज का मतलब ये होता है कि आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग टॉपिक वाइज आपको मटेरियल यहाँ पर इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा प्रोवाइड कराया जाता है। बेहतरीन कंटेंट आपको प्रोवाइड कराया जाता है, वो भी एक स्ट्रक्चर्ड वे में। लाइव टेस्ट और क्विजेस इसकी एक और अन्य एक विशेषता है इन सब्सक्रिप्शंस की कि यहाँ पर आप लाइव टेस्ट में हिस्सा ले सकते हैं, क्विजेस में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, जिससे कि आपकी प्रिपरेशन कैसी चल रही है उसको आप बहुत अच्छी तरीके से इवेल्युएट कर सकते हैं और अपनी परफॉर्मेंस को एनालाइज कर सकते हैं। ठीक है, और इन सब चीज़ों का आपको अनलिमिटेड एक्सेस दिया जाता है। जो चौथी और सबसे अच्छी खूबी जो इन सब्सक्रिप्शंस की है वो यही है कि आपको इन सभी कोर्स मटेरियल, सभी लाइव और रिकॉर्डर रिकॉर्डेड कोर्सेज का पूरा एक्सेस जो है वो अनलिमिटेड दिया जाता है। आप अपने डिवाइस से कहीं पर भी अपने कंफर्ट के अनुसार उनको एक्सेस कर सकते हैं। ठीक है, तो इन सब सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, सबसे पहले तो आपको Unacademy Learning App को अपने मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल करना पड़ेगा। ठीक है, उसको इंस्टॉल करने के बाद आपको बैंक एग्जाम्स में अगर सब्सक्रिप्शन लेना है तो आप वहां पर बैंक एग्जाम को सेलेक्ट करके उसके बाद उसका सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। ठीक है, सब्सक्रिप्शन के चार्जेस कैसे रहते हैं या क्या कैसे होता है ये हम अभी आपको बता रहे हैं। उससे पहले हम आपको अपने टेलीग्राम चैनल के बारे में बताते चलें। टेलीग्राम चैनल पे सब आपको जुड़ने के लिए आपको सबसे पहले टेलीग्राम ऐप को आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। ठीक है, यू आर एल की दी हुई कुछ जगह पर आपको ये दिया हुआ लिंक आपको वहां पर टाइप करना है। उसके बाद वहां पर आपको ज्वाइन का ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर क्लिक करते ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएंगे। हमारे bank exams quest के टेलीग्राम चैनल से भी आप बड़ी आसानी से जुड़ सकते हैं। अब बात करते हैं बैंक एग्जाम सब्सक्रिप्शन के चार्जेस की। तो अगर आप एक मंथ का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो वो आपको पर मंथ एक हज़ार अस्सी रुपये का पड़ता है। ठीक है, और इसमें भी अगर टेन परसेंट ऑफ आपको मिलेगी यदि आप हमारा प्रोमो कोड जो कि है K U L D double E P यानी KULDEEP, इस प्रोमो कोड को अगर आप यूज़ करते हैं तो आपको टेन परसेंट का एक्स्ट्रा बेनिफिट भी दिया जाता है। थ्री मंथ्स का इसी तरीके से कोर्स आपको सेवनटीन परसेंट ऑफ के साथ मिलता है जो कि नाइन हंड्रेड पर मंथ का पड़ता है और टेन परसेंट ऑफ हमारा प्रोमो कोड यूज़ करने पर आपको दिया जाता है। अगर आप सिक्स मंथ्स का अगर सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं तो आपको फिर तैंतीस परसेंट ऑफ मिलेगी। उसी तरीके से ये ये जो ऑफ है ये बढ़ती जाती है, जितना ही कोर्स ड्यूरेशन आपका बढ़ता जाएगा उसी तरीके से ऑफ बढ़ती जाएगी। जैसे कि आप देख सकते हैं कि ट्वेल्व मंथ में फिर वो ऑफ अट्ठावन परसेंट हो जाती है और चौबीस मंथ्स में वो पचहत्तर परसेंट ऑफ हो जाती है, फिर वो केवल आपको टू हंड्रेड सेवेंटी रुपीज़ का पड़ता है। ठीक है, पर मंथ के हिसाब से। और उस पर फिर दस परसेंट का ऑफ आपको हमारा promo code K U L D double E P use करने पर प्रोवाइड कराया जाता है। तो हमारी स्पेशल क्लासेस में जुड़ने के लिए आप जल्द से जल्द सब्सक्रिप्शन ले लीजिए और इंडिया के अन्य टॉप एजुकेटर्स की क्लासेस भी आपको वहां पर मिलती रहेंगी। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप बैंक एग्जाम्स के सभी टीचर्स के लेक्चर्स अटेंड कर सकते हैं, उनकी लाइव क्लासेस देख सकते हैं। तो बढ़ते हैं आज की क्लास की तरफ। आज की क्लास जो हमारी है वो parajumbles पे आधारित है। parajumbles में होता क्या है आपको छह सेंटेंसेस दिए जाते हैं, छह सेंटेंसेस दिए जाते हैं जो कि एक स्टोरी बेस्ड होते हैं या किसी एक टॉपिक पर आधारित होते हैं, ठीक है। उन वो सेंटेंस जो है वो जम्बल्ड वे में आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं, ठीक है। एक जम्बल्ड वे में आपको वो प्रोवाइड कराए जाते हैं। आपको उनको करना क्या होता है, आपको उनको रीअरेंज करना होता है, ठीक है। तो पैराजम्बल सॉल्व करने की पहली जो टेक्निक होती है वो पहले हम आपको बता दें कि पैराजम्बल्स आपको सॉल्व कैसे करने चाहिए। तो देखिए, पैराजम्बल सॉल्व करने के लिए आपको तीन चीज़ों का याद को याद रखना है। पहली चीज़, सभी सेंटेंस को पढ़ते हुए आप पहले देख लीजिए कि उसमें थीम क्या बनी है, ठीक है। पहली चीज़ क्या है कि आपको उसकी थीम को पकड़ना है कि ये किस बारे में, ये पूरे सेंटेंसेस जो हमें पाँच छः सेंटेंसेस जो दिए हुए हैं वो किस थीम पर आधारित है, ठीक है। दूसरे पॉइंट आपको क्या याद रखना है कि आपको फर्स्ट सेंटेंस किसी तरीके से सेलेक्ट कर लेना है। मतलब फर्स्ट सेंटेंस मतलब क्या हुआ कि जो इनिशिएटिंग सेंटेंस, मतलब उन सभी सेंटेंसों का जो इनिशिएटिंग सेंटेंस है उस सेंटेंस को आपको पकड़ना ही पड़ेगा सबसे पहले, ठीक है। और एक बार आपके फर्स्ट सेंटेंस या पहला सेंटेंस जो आपके पकड़ में अगर आ गया तो उसके बाद आपको देखना क्या है कि किन्हीं भी दो सेंटेंसों के बीच में लिंक खोजनी है, ठीक है। जो सेंटेंसेस आपको दिए गए हैं उन दोनों सेंटेंसेस के बीच में कोई ना कोई लिंक जरूर होगी। उन लिंक के जरिए हमें यहाँ पर अपने लॉजिक को इस्तेमाल करना है, ठीक है, अपने कॉमन सेंस को यूज़ करना है कि इस सेंटेंस के बाद यही सेंटेंस आना चाहिए। तो ठीक है, तो पैराजम्बल सॉल्व करने के लिए आपको तीन पॉइंट्स की याद रखने हैं, ठीक है। थ्री पॉइंट्स फॉर्मूला समझ लीजिए ये होता है। पहली चीज़, दिए हुए सेंटेंसेस से उसकी थीम को पहचानना। दूसरी बात, हमें पहला सेंटेंस पकड़ना है, ठीक है, पहला सेंटेंस पहचानना है। उसके बाद सेंटेंसेस के बीच में हमें लिंक ढूंढना है, ठीक है, कि उन दो सेंटेंस के बीच में लिंक कैसा है। तो बढ़ते हैं आज की क्लास की तरफ और डायरेक्शंस देख लेते हैं क्या दिया। Rearrange the following six sentences one two three four five and six in proper sequence so as to form a meaningful paragraph, then answer the questions given below them, ठीक है। तो छह सेंटेंसेस जो हमें दिए हैं उनको प्रॉपर सीक्वेंस में अरेंज करना, उसके बाद उनके नीचे जो क्वेश्चंस दिए हुए हैं उन क्वेश्चंस को सॉल्व करना। तो पहले सेट ऑफ क्वेश्चंस जो हमारे पास आए हैं, जो छह सेंटेंसेस आए हैं सेट वन के, उनको हम पहले देख लेते हैं। जैसे इसमें भी फर्स्ट सेंटेंस दिया है, we were interested by contrast in understanding what lessons actual teams and non teams had for others to choose to struggle with change and performance. Still, we suspect that most of these focused on persuading readers that teams are important. After all, we thought teams are a well-known subject and there must be a thousand books on the subject already. तो देखिए, तीन सेंटेंसेस जब हमने पढ़े तो हमें धीरे धीरे थीम समझ में आ रही है कि यहाँ पर टीम टीम, आप समझते हैं टीम मतलब संगठन या ग्रुप, तो टीम वर्ड को बार बार यूज किया जा रहा है। और एक बात ये की जा रही है कि इस टीम टॉपिक पर बुक लिखने की बात हो रही है, ठीक है। किस चीज़ की बात हो रही है? बुक। जैसे इसमें पहले ही दिया गया है, जैसे कि we thought teams are a well known subject and there must be a thousand books on the subject already. By do going down this path we hope to discover something to say that was different from most books on the subject. We approached the idea of a book on teams cautiously. Alternatively, they focused on providing you to advice on building teams as an objective in itself. तो अब जैसे कि हम देख रहे हैं कि हमें थीम मिल गई। थीम यहाँ पर क्या है? A book, writing a book on team, ठीक है। एक बुक लिखना जिसका टॉपिक क्या होगा? टीम होगा, ठीक है, जिसकी थीम क्या होगी? टीम होगी। दूसरी चीज, अब हमें दूसरे अपने स्टेप पर जाना है। दूसरा स्टेप क्या होता था हमारा कि फर्स्ट सेंटेंस को पकड़ना। तो फर्स्ट सेंटेंस इसमें देख ले, we were interested by contrast, ये नहीं होना चाहिए। स्टिल we suspected, ये तो बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। अगर हम इनमें सभी में देखें तो देखिए, after all we thought teams are well known subject, by going down this path, या we approach the idea of a book on teams cautiously, alternatively they focused on providing you. तो देखिए जो पांचवा सेंटेंस हमें दिख रहा है, we approached the idea of a book on teams cautiously, आपको भी लग रहा होगा, या अगर आप क्लोजली इस क्लास को देख रहे होंगे, इन सेंटेंसेस को अगर आप क्लोजली देख रहे होंगे तो सीधे सीधे पहला सेंटेंस तो यही लग रहा है, ठीक है, we approach the idea of a book on teams cautiously, ठीक है। उसके बाद देखिए, अब जब हमने आइडिया अप्रोच कर लिया, अब हमें लिंक इससे जुड़ता हुआ सेंटेंस ढूंढना, इसके बाद कौन सा सेंटेंस होना चाहिए। ये छठा तो होना नहीं चाहिए, alternatively they focused on providing you to advice on building teams as an objective by going down this path, या after all we thought teams are a well known subject, there must be a thousand books on the subject already. अब देखिए, idea of a book on teams cautiously, cautiously हमने सेलेक्ट किया। उसके बाद after all we thought teams are well known subject and there must be a thousand books on the subject already, ठीक है, ये दूसरा सेंटेंस होगा, बिल्कुल ही ये दूसरा ही सेंटेंस होगा। We approach the idea of a book on teams cautiously, फिर after all we thought teams are a well known subject and there must be a thousand books on the subject already. Then next sentence will be, still we suspected that most of these focused on persuading readers that teams are important. मतलब ज़्यादातर बुक्स इसी बात पर फोकस हो रही थी कि टीम्स इम्पोर्टेंट होती हैं। ये हमारा होगा तीसरा सेंटेंस, जो कि दूसरे और तीसरे के बीच में हमें साफ साफ लिंक मिल रही है। यहाँ पर उन्हीं सब्जेक्ट्स की बात हो रही है, जैसे थाउजेंड बुक्स की बात हो रही है यहाँ पर, और उन सभी बुक्स में देखिए यहाँ पर थाउजेंड बुक्स की बात हुई उस सब्जेक्ट पर, यानी टीम सब्जेक्ट पर, और वो सभी बुक्स ज़्यादातर किस पे फोकस हो रही, टीम्स are important पे। तो हमें तीन सेंटेंस देखिए आसानी से मिल गए। तो एक बार जहाँ पहला सेंटेंस हमें मिलता है वैसे ही मुझसे लिंक ढूंढते जाते हैं, ठीक है। अब टीम्स are important, अब इसके बाद देखिए क्या होना चाहिए, alternatively they focus on you advice on building teams as an objective in itself. अब ये यहाँ पर जैसे focused on persuading reader that teams are important, alternatively they focused on providing you to advice on building teams as an objective in itself. ये हो गया हमारा फोर्थ सेंटेंस, ठीक है। और उसके बाद फिर देखिए we were interested by contrast in understanding. अब देखिए इससे कंट्रास्ट में हम जो बुक लिखने जा रहे हैं, ये जो हमारा राइटर है जिसने ये सेंटेंसेस लिखे हैं, वो जो बुक लेने जा रहा है, लिखने जा रहा है, वो actual teams and non teams had for others to choose to struggle with change and performance. तो ये हो गया हमारा पांचवा सेंटेंस, ठीक है, ये हमारा फिफ्थ सेंटेंस हो गया। उसके बाद जो बचा हुआ sentence, by going down this path we hope to discover something to say that was different from most books on the subject. ये हमारा छठा सेंटेंस हो जाएगा। अब देखिए जब इन सेंटेंस को हम मिला के पढ़ेंगे तो हमें साफ साफ लगेगा कि हाँ हमारा सीक्वेंस बिल्कुल सही है। We approach the idea of a book on teams cautiously. फिर after all we thought that teams are well known subject and there must be a thousand books on the subject already. और फिर we still we suspected that most of this focused on persuading readers that teams are important. Then uh, alternatively they focused on providing you to advice on building teams as an objective in itself. Then we were interested by contrast and then by going down this path. तो ये हमारा सीक्वेंसिंग हो गई। अब हम देखते हैं इस पर क्वेश्चंस किस तरीके से पूछे जाते हैं। तो जब हम सेट पूरा पाएंगे क्वेश्चन सेंटेंसेस का, तो सबसे पहले हम उनको अरेंज कर लेंगे, उनके आगे नंबरिंग डाल लेंगे कि ये पहला होगा, ये दूसरा होगा, तीसरा होगा, चौथा होगा, पांचवा होगा, छठा होगा, ठीक है, ठीक है। और उसके बाद देखेंगे क्वेश्चन क्या है। जैसे पहला क्वेश्चन क्या है, which of the following will be the second sentence. तो सेकंड सेंटेंस इसमें पूछा गया, पहला होगा, दूसरा होगा, छठा होगा, तीसरा होगा या फिर चौथा होगा। तो हमने नंबरिंग की ही है। सेकंड सेंटेंस हमारा कौन सा है, सेकंड सेंटेंस हमारा ये है और इसकी नंबरिंग क्या है, थर्ड है, ठीक है। तो ये हमारा सेकंड सेंटेंस था, यानी थर्ड सेंटेंस जो है वो हमारा सेकंड सेंटेंस होगा। और थर्ड सेंटेंस किस ऑप्शन में है, डी ऑप्शन में, ठीक है। तो पहले का ऑप्शन हमारा कौन सा सही हो गया, डी। क्वेश्चन नंबर टू पर आते हैं, which of the following will be the first sentence. अब फर्स्ट सेंटेंस पूछा गया है। फर्स्ट सेंटेंस हमारा कौन सा सेंटेंस था, sentence number five. Sentence number five was our first sentence, ठीक है। तो सेंटेंस नंबर फाइव का ऑप्शन कौन सा है, ए ऑप्शन है। तो सेकंड का ए ऑप्शन जो है वो सही होगा। फिर क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं, which of the following will be the third sentence. अब पूछा गया थर्ड सेंटेंस कौन सा है। थर्ड सेंटेंस हमारा कौन सा था, थर्ड सेंटेंस हमारा था सेकंड वाला, ठीक है, सेकंड वाला सेंटेंस हमारा थर्ड सेंटेंस था। तो सेकंड सेंटेंस यहाँ पर कौन सा ऑप्शन है, सी ऑप्शन है, तो इसका सी हो गया। Which of the following will be the fifth sentence? तो फिफ्थ सेंटेंस हमारा कौन सा था? फिफ्थ सेंटेंस था हमारा पहला सेंटेंस, पहला सेंटेंस हमारा फिफ्थ सेंटेंस था, तो यानी ई ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। और लास्ट सेंटेंस हमारा कौन सा था? लास्ट सेंटेंस था फोर्थ, यानी फोर्थ सेंटेंस जो था वो था हमारा लास्ट सेंटेंस, ठीक है, यानी इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा कि कोई भी सेट जब हमें मिलेगा, ठीक है, तो उस सेट में सबसे पहले हमें उस पूरे लिखे हुए सेंटेंसेस की हमें सबसे पहले क्या करनी है, थीम को पकड़ना है, ठीक है, वो किस थीम पर आधारित है। थीम पकड़ने से आसानी ये हो जाती है कि सेंटेंस को हम आसानी से अरेंज कर सकते हैं। फिर हमें फर्स्ट सेंटेंस ढूंढना है, ठीक है, उसके बाद हर सेंटेंस के बीच में कोई ना कोई लिंक जरूर होगी, हमें उस लिंक को खोजना है। अब सेट टू जो हमारा सेंटेंसेस का है उसको देखते हैं। A small wooden nest box, ठीक है, a small wooden nest box is all it has taken to rekindle, rekindle all the romance of bringing sparrows and other birds back into our cities and halt them from fading into the past like a forgotten folktale। ठीक है, यहाँ पर स्पैरोज की बात हो रही है, सिटीज में उनको वापस लाने की बात हो रही है। और सेंटेंस पढ़ेंगे थीम और क्लियर हो जाएगी। There is something wrong with the city that remains unperturbed even as its bird desert it. अब देखिए दूसरे सेंटेंस तक आते आते हम समझ गए यहाँ पर बर्ड्स की बात हो रही है और ये बर्ड्स जो सिटी को डेजर्ट कर रहे हैं, डेजर्ट करना समझना चाहते हैं कि इसका मतलब होता है त्यागना, जो सिटीज को छोड़ रही हैं ये बर्ड्स, इसके पीछे कोई ना कोई बात जरूर है, समथिंग रॉन्ग है। Thankfully the situation is as not uh, is not as hopeless as it seems. Much as we try to defend the seemingly irreversible modern life of these cities, we can't stop our hearts from crying when we realize that our rapidly degenerating urban ecosystem isn't generous enough to let these delicate winged creatures build tiny nests and it in its nooks and crannies sit in solitude and rear offspring. And this desertion seems to be true with most metros in India, where house sparrows have almost become a thing of the past. तो हमारी थीम यहाँ पर क्या है, desertion of cities by sparrows, ठीक है, मतलब शहर को त्यागना स्पैरोज के द्वारा या अन्य बर्ड्स के द्वारा उसका डिजर्शन। पहला सेंटेंस अब इसमें अगर हम ढूंढें तो देखिए जो दूसरा sentence, there is something wrong, There is something wrong with the city that remains unperturbed even as its birds desert it. ठीक है, ये पहला सेंटेंस होगा क्योंकि और कोई भी सेंटेंस जो है स्टार्टिंग सेंटेंस नहीं लग रहा है। तो सेकंड सेंटेंस जो है वो हमारा क्या हो गया, पहला सेंटेंस हो गया। अब दूसरा देखिए, देखिए ये सेंटेंस को हम अपने दिमाग में रखेंगे कि there is something wrong with the city that remains unperturbed even as its birds desert it. अब डिजर्शन की बात होनी चाहिए आगे। Thankfully the situation is not, no small wooden nest box, no, last में लगना चाहिए। And this desertion seems to be true, ये सेंटेंस। एंड this desertion, देखिए यहाँ पर डिजर्ट it पे खत्म हुआ, यहाँ पर and this desertion seems to be true with most metros in India, ये हो गया हमारा दूसरा सेंटेंस। ठीक है, यानी फिफ्थ सेंटेंस जो होगा वो हमारा कौन सा सेंटेंस होगा, दूसरा होगा। Where house sparrows have almost become a thing of the past. ठीक है, then much as we try to defend the seemingly irreversible modern life of these cities, we can't stop our hearts. ये सेंटेंस इसके बाद होना चाहिए। ठीक है, इसमें इस डिजर्शन को और मतलब डिटेलली डिटेल से इसमें इस सेंटेंस में इस डिजर्शन को बहुत अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करने का प्रयास किया गया है। ठीक है, कि इन विंग्ड क्रिएचर्स के लिए हम इतना जनरस इनफ नहीं है कि उनके घोंसले के लिए छोटी सी भी जगह अपने घर में दे सकें। ठीक है, उसके बाद फिर ये सेंटेंस आएगा, thankfully the situation is not as hopeless as it seems. ये हो गया हमारा फोर्थ सेंटेंस। ठीक है, और फिर लास्ट सेंटेंस होगा कि ये होपलेस क्यों नहीं है, क्योंकि a small wooden box is enough, a small wooden nest box is all it has taken to rekindle all the romance of bringing sparrows and other birds back into our cities. ये हो गया हमारा फिफ्थ सेंटेंस। ठीक है, तो इस तरीके से पूरा रीअरेंजमेंट हो गया। There is something wrong से सेंटेंस शुरू होगा, यानी सेकंड सेंटेंस से शुरू होगा। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में अच्छी तरीके से आ रहा होगा। जो रीअरेंजमेंट की टेक्निक मैं बता रहा हूँ आपको, जो ट्रिक मैं बता रहा हूँ, वो आपके लिए हेल्पफुल साबित होगी और मेरे साथ साथ आप भी इन सेंटेंसेस को रीअरेंज कर रहे होंगे। ठीक है, अब बढ़ते हैं इसके क्वेश्चंस की तरफ। पहला क्वेश्चन जैसे which of the following will be the first sentence, पहला सेंटेंस कौन सा होगा? तो हमने जैसे पहले सॉल्व भी कर लिया है। दूसरा सेंटेंस जो है हमारा, ठीक है, कौन सा सेंटेंस, दूसरा सेंटेंस जो है ये हमारा पहला सेंटेंस होगा। ठीक है, तो इसका पहले का ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, B option. Which of the following will be the second sentence, तो which was our second sentence, last sentence यानी fifth sentence was our second sentence.
तो फिफ्थ सेंटेंस यानी सेकंड का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। Which of the following will be the third sentence? Third sentence पूछा गया है और थर्ड सेंटेंस हमारा था कौन सा? फोर्थ वाला। ठीक है, तो फोर्थ वाला सेंटेंस यानी D option question number three का सही होगा। Which of the following will be the fourth sentence? तो फोर्थ सेंटेंस हमारा कौन सा था? फोर्थ सेंटेंस था थर्ड वाला। ठीक है, तो थर्ड वाला सेंटेंस जो था वो हमारा फोर्थ सेंटेंस था। और लास्ट सेंटेंस जो हमें याद है बहुत अच्छी तरीके से, पहला सेंटेंस हमारा लास्ट सेंटेंस था। ठीक है, स्मॉल वुडन नेस्ट बॉक्स वाला। ठीक है, तो फिफ्थ का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? फिफ्थ का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, तो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट सेट ऑफ सेंटेंसेस की तरफ। ये तीसरा सेट होगा हमारा आज की इस प्रैक्टिस में। ठीक है, और उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत अच्छी तरीके से रीअरेंजमेंट सीख रहे होंगे। इसको भी एक बार चलिए आप लोग ट्राई करिए अच्छी तरीके से, बहुत अच्छा प्रयास आप लोग कर सकते हैं इसमें। He immediately acknowledged Mohan's good work and invited him to his home for dinner. One day a wealthy merchant sent his son's bicycle to the shop for repair. The next day the merchant came to claim the bicycle. After repairing the bicycle, Mohan cleaned it up and made it look new. Once upon a time there was a boy named Mohan who worked as an apprentice in a bicycle shop. तो देखिए थीम तो हम पहचान ही गए और हमें पहला सेंटेंस भी मिल गया, once upon a time there was a time, once there lived a man. इस तरीके सेंटेंस से ही स्टोरी स्टार्ट होती है। ठीक है, तो पहला सेंटेंस हमारा यही हो गया। थीम भी यही है कि मोहन साइकिल रिपेयरिंग का शायद काम करता है और एक वेल्दी मर्चेंट जो है वहाँ पर साइकिल रिपेयरिंग के लिए गया। तो हमें थीम भी मिल गई, पहला सेंटेंस भी हमें मिल गया जो कि फिफ्थ सेंटेंस होगा। लास्ट सेंटेंस भी पढ़े, other apprentices in the shop laughed at Mohan for doing unnecessary work. अब जब ये मिल गया, once upon a time there was a boy named Mohan who worked as an apprentice in a bicycle shop, तो दूसरा सेंटेंस क्या होगा? दूसरा सेंटेंस बिल्कुल सही, दूसरा वाला ही होगा। One day a wealthy merchant sent his son's bicycle to the shop for repair, ये हमारा दूसरा सेंटेंस हो गया। ठीक है, तो जब रिपेयर के लिए आई होगी तो फिर उसकी रिपेयरिंग होगी। तो इससे लिंक, यानी इससे लिंक किसमें मिल रही है हमें? इससे लिंक मिल रही है चौथे सेंटेंस की, after repairing the bicycle Mohan cleaned it up and made it look new. ठीक है, ये हमारा थर्ड सेंटेंस मिल गया। और फिर ये देखिए, other apprentices in the shop laughed at Mohan for doing unnecessary work. ये क्लीनिंग ऑफ the cycle जब उसने किया तो अन्य अप्रेंटिस जो थे उसके इस काम पर उसके ऊपर हंसने लगे। ठीक है, ये इससे जुड़ता हुआ सेंटेंस है। फिर the next day the merchant came to claim the bicycle and notice that it was shiny, no doubt it will be the our next sentence. ठीक है, तो the next day the merchant came to claim the bicycle and notice that it was shiny. And last one, He immediately acknowledged Mohan's good work and invited him to his home for dinner. तो देखा आप लोगों ने, बहुत आसान होता है। एक बार हम थीम पकड़ लें, एक बार पहला सेंटेंस सब पकड़ लें, फिर उससे मिलते हुए उससे लिंक से हमें सेंटेंसेस एक लाइन से मिलते जाते हैं। ठीक है, अब ये हमारी स्टोरी जो है ये पूरी पूरी हो चुकी है। इनके क्वेश्चंस पर आते हैं। सेकंड सेंटेंस पहले पूछा गया, सेकंड सेंटेंस हमारा कौन सा है, दूसरा वाला। ठीक है, तो दूसरा सेंटेंस जो है हमारा सेकंड सेंटेंस, तो पहले का बी ऑप्शन सही होगा। थर्ड सेंटेंस फिर पूछा गया, which of the following will be the third sentence. तो हमारा थर्ड सेंटेंस कौन सा है, हमारा थर्ड सेंटेंस है चौथा वाला। ठीक है, तो इसका चौथा वाला सेंटेंस यानी डी ऑप्शन में चौथे सेंटेंस का ऑप्शन दिया है, तो सेकंड का डी सही होगा। Which of the following will be the first sentence, तो फर्स्ट सेंटेंस कौन सा था, पांचवा। हमारा फिफ्थ सेंटेंस जो था वो फर्स्ट सेंटेंस था। ठीक है, तो ई ऑप्शन इसका सही हो गया। Which of the following will be the last sentence, last sentence हमारा कौन सा था, लास्ट सेंटेंस पहला सेंटेंस था, लास्ट यानी सिक्स्थ सेंटेंस। ठीक है, तो वो था पहला ही, तो इसका ए ऑप्शन सही हो गया। ठीक है, और फोर्थ सेंटेंस हमारा कौन सा था, फोर्थ सेंटेंस था लास्ट वाला, यानी सिक्स्थ सेंटेंस जो था वो हमारा फोर्थ सेंटेंस था। ठीक है, तो यानी ई ऑप्शन इसका सही हो गया। ठीक है, अब बढ़ते हैं नेक्स्ट सेट की तरफ, जो कि होगा हमारा सेट नंबर फोर। ठीक है, उम्मीद करता हूं बच्चों आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से ये सारी चीज़ें समझ में आ रही होंगी। parajumbles में कुछ हद तक आज आपको कुछ हेल्पफुल चीज़ें, कुछ हेल्पफुल टिप्स मेरे हिसाब से आपको मिली होंगी। ठीक है, अब अगले सेट पर देखते हैं। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि practice makes a man perfect, जितना ज़्यादा हम प्रैक्टिस करेंगे, जितने ज़्यादा इससे रिलेटेड क्वेश्चन सब करेंगे, parajumbles को और तेज़ी से सॉल्व करने में उतनी जल्दी सक्षम हो पाएंगे। ठीक है, अब आते हैं next set next set of questions की तरफ। At first he got scared, but then he thought, I have never worshipped her, that is why I am not able to get anything from my land. इस इतने सेंटेंस पढ़ने से हमें थीम के बारे में कुछ भी जानकारी नहीं मिली है। आगे बढ़ते हैं। One day unable to tolerate the summer heat, he went to rest under a big banyan tree. He rushed to his village and placed his humble offering of milk in a bowl before a snake. Vishnu Raman was a poor Brahman and a farmer by profession. अब देखिए ये चौथा सेंटेंस जब हमने पढ़ा तो यहाँ पर विष्णु रमन के बारे में थोड़ा इंट्रोडक्शन दिया गया और इसी इंट्रोडक्शन से ही ये सेंटेंस शुरू होना चाहिए। इसको हम मार्क कर लेते हैं, आगे बढ़ते हैं। The next day when he returned, he was rewarded with a gold coin. Just as he was preparing to lie down, he saw a huge cobra swaying with his hood open. तो हमें नो डाउट हमारा जो चौथा सेंटेंस होगा वो पहला सेंटेंस होगा, क्योंकि यहाँ पर विष्णु रमन से स्टार्ट हुआ।
ठीक है। अब one day unable to tolerate the summer heat he went to rest under a banyan tree, ये हमारा दूसरा सेंटेंस होगा। तो आप लोग देख रहे होंगे कितनी स्पीड से, कितनी जल्दी जल्दी हमको इसके लिंक से सेंटेंसेस मिलते जाते हैं, ठीक है। आप पहले विष्णु रमन के बारे में पता चला वो पुअर ब्राह्मण है और फार्मर है प्रोफेशन से। एक दिन की बात वहां पर बताई गई, उसके बाद one day unable to tolerate the summer heat he went to rest under a big banyan tree. फिर देखिए कौन सा होना चाहिए, just as he was preparing to lie down he saw a huge cobra swaying with his hood open, ठीक है। तो जब उसने ह्यूज कोबरा को देखा तब क्या हुआ, at first he got scared, ठीक है, तो पहले तो वो डर गया, but then he thought I have never worshipped her, that is why I am not able to get anything from my land. तो पहले तो वो डर गया, उसके बाद उसने कहा कि उसकी पूजा ना करने की वजह से ही शायद उसकी लैंड पे भी कुछ भी ढंग से उपज नहीं हो रही है। फिर he rushed to his village and placed his humble offering of milk, ये हमारा हो गया फिफ्थ सेंटेंस, ठीक है। He rushed to his village, और उसके बाद जो लास्ट सेंटेंस बनेगा, the next day when he returned he was rewarded with a gold coin in the bowl he left behind. तो इस तरीके से हमारा ये सेट फोर भी सॉल्व हो गया। इसके क्वेश्चन सब हम जल्दी जल्दी लगा देंगे। पहले क्वेश्चन में जैसे क्या पूछा गया है, सेकंड सेंटेंस पूछा गया है, और सेकंड सेंटेंस हमारा कौन सा है, सेकंड वाला ही, ठीक है। तो सेकंड वाला ऑप्शन कहाँ मिलेगा, ए पर है, तो पहले का ए हो गया। फर्स्ट सेंटेंस पूछा गया है, फर्स्ट सेंटेंस हमारा कौन सा है, चौथा वाला, ठीक है। तो चौथा सेंटेंस हमारा फर्स्ट सेंटेंस है, तो इसका बी ऑप्शन सही हो गया। Which of the following will be the fourth sentence, fourth sentence हमने किससे मार्क किया है, पहले वाले को, ठीक है। तो पहला वाला यानी कि इसका डी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो गया। फिफ्थ सेंटेंस किसे मार्क किया हमने, थर्ड वाले को, तो थर्ड ऑप्शन इसमें किसमें है, सी में, तो फोर्थ का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। फिर बात हुई सिक्स सेंटेंस की, सिक्स्थ सेंटेंस हमारा कौन सा है, फिफ्थ वाला, ठीक है। तो सिक्स्थ सेंटेंस यानी डी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो गया। चलिए एक सेट और लगा लेते हैं, तब और अच्छे से आपको क्लियर हो जाएगा और थोड़ी सी प्रैक्टिस और हो जाएगी। सेट फाइव देख लेते हैं। सेट फाइव किस पर आधारित है देखते हैं। Seeing the dogs and his master running after the fox, the rooster screamed, "No, don't come near me." अब यहाँ पर एक रूस्टर से संबंधित कहानी है, एक फॉक्स भी यहाँ पर दिखाई गई है, ठीक है। A fox sneaked into a farm and grabbed a prize rooster. The farmer saw him, raised an alarm. My master was very cruel to me, explained the rooster to the fox. अब देखिए, अब आप समझ गए यहाँ पर एक फॉक्स है, एक रूस्टर है, यानी रूस्टर आप समझते हैं कॉक को कहा जाता है, ठीक है। और <clears throat> एक फार्मर है, तो फॉक्स है जो वो रूस्टर को लिए जा रही है, फार्मर जैसे यहाँ पर रेस्ड एंड अलार्म, ये सारी चीज़ें हैं।
The rooster flew up into a tree and stayed there till he was rescued by his master. The fox was delighted in the process of shouting to the farmer. He released his hold over the rooster. Soon the farmer and his dog started chasing the fox. तो कहानी शुरू कहाँ से होती है? जब वो फॉक्स उनके फार्म में एंटर करेगी, ठीक है। A fox sneaked into a farm and grabbed a prize rooster. कहानी यहाँ से ही शुरू होगी, ठीक। इसके बाद <coughs> seeing uh, sorry my uh, the rooster flew up into a tree, the fox was delighted. के बाद क्या होना चाहिए? Fox sneaked into a farm and grabbed a prize rooster. The farmer raised saw him, raised an alarm. उसके बाद अलार्म रेज किया। उसके बाद क्या हुआ? Soon the farmer and his dogs started chasing the fox. The fox was holding the rooster in his mouth and was running very fast. ठीक है, फार्मर ने जैसे देखा अपने डॉग्स के साथ उसने उसे चेस करना शुरू किया। फिर क्या होना चाहिए? The fox was delighted, नहीं। The rooster flew up, नहीं। फिर seeing the dogs and his master running after the fox, the rooster screamed, no don't come near me. ठीक है, ये प्रिटेंडिंग है रूस्टर के द्वारा फॉक्स के लिए, no don't come near me, ये सेंटेंस होना चाहिए। My master was, अब जैसे यहाँ पर रूस्टर के डायलॉग्स चल रहे हैं। The rooster scream, no don't come near me, my master was very cruel to me, explain the rooster to the fox, tell him to stay away from me. <coughs> ये रूस्टर जो है फॉक्स से कह रहा है कि my master was very cruel to me, ये चौथा सेंटेंस होगा। वो उसे बहकाने का प्रयास कर रहा है, ठीक है, बरगलाने का प्रयास कर रहा है रूस्टर। तो उसके बाद क्या कहेगा? The fox was, अब ये सुनकर फॉक्स बहुत खुश हुई। The fox was delighted in the process of shouting to the farmer, he released his hold over the rooster. ये हो जाएगा हमारा फिफ्थ सेंटेंस, ठीक है। और जैसे ही he released his hold over the rooster, so the rooster flew up, the rooster flew up into a tree and stayed there till he was rescued by his master. तो इस तरीके से ये वाला सेट भी हमारा बहुत आसानी से और बहुत तेज़ी से सॉल्व हो गया। तो जैसे जैसे हम सॉल्व करते हुए आए हैं वैसे वैसे हम क्या देख रहे हैं कि जितना समय पहले में लगा उससे थोड़ा कम दूसरे में, फिर उससे कम तीसरे में, इस तरीके से हमारा टाइम जो है वो कम होता गया। मतलब क्या है कि जितने ज़्यादा हम क्वेश्चंस लगाएंगे उतनी ज़्यादा हमारी स्पीड होती जाएगी और उतनी ज़्यादा हम बेहतर होते जाएंगे। अब इसके क्वेश्चंस देख लेते हैं। सिक्स सेंटेंस, सिक्स सेंटेंस हमारा कौन सा है? सिक्स सेंटेंस हमारा चौथा सेंटेंस, यानी डी ऑप्शन इसका सही होगा। Which of the following will be the fifth sentence? तो फिफ्थ सेंटेंस कौन सा था? फिफ्थ सेंटेंस हमारा फिफ्थ वाला ही था।
तो इसका ऑप्शन ई सही हो गया। <coughs> फिर फर्स्ट सेंटेंस पूछा गया है, फर्स्ट सेंटेंस हमारा कौन सा था, सेकंड वाला, ठीक है, तो सेकंड वाला हम इसमें लगा देते हैं। फर्स्ट सेंटेंस हमारा सेकंड वाला था, इसमें ऑप्शंस में देखिए फर्स्ट फर्स्ट दो जगह लिख दिया। चलिए ई वाला हम मान लेते हैं कि यहाँ पर सेकंड लिखा है, तो इसका कौन सा ऑप्शन सही हो गया, ई ऑप्शन सही हो गया। फिर आते हैं फोर्थ सेंटेंस पूछा गया कि इस दिए हुए सीक्वेंस में फोर्थ कौन सा होगा, तो फोर्थ होगा हमारा थर्ड वाला सेंटेंस, ठीक है, और इसका फिर बी ऑप्शन सही हो जाएगा। फिर फिफ्थ में पूछा गया है सेकंड सेंटेंस, तो सेकंड सेंटेंस कौन सा होता हमारा, लास्ट सेंटेंस जो था सिक्स वाला, वो सेकंड सेंटेंस था, ठीक है, तो इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स हमारा आज का ये पैराजम्बल्स पर आधारित वीडियो, हमारी ये क्लास आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी नोटिफिकेशंस आपको बराबर मिलती रहे। और हमारी स्पेशल क्लासेस में हमसे जुड़ने के लिए अनअकैडमी का Subscription लेना बिल्कुल ना भूलिएगा और हमारे promo code K U L D double E P को ज़रूर यूज़ करिएगा ताकि आपको टेन परसेंट का एक्स्ट्रा बेनिफिट जो मिलने वाला है वो मिल सके। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी अच्छे से टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।